अंबाला में इन दिनों पुलिस और एक्ससाइज विभाग अवैध शराब तस्करों पर शिकंजा कसने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे। अंबाला के शाहा में देर रात पुलिस और एक्ससाइज विभाग ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए एक अवैध शराब की फैक्ट्री को पकड़ा है, जहां पर पुलिस और एक्ससाइज विभाग ने भारी मात्रा में अवैध शराब और शराब की खाली बोतलें और लेबल बरामद किए हैं। हालांकि आरोपी मौके से फरार हो गए हैं, लेकिन पुलिस इस मामले की जांच में जुट गई है। बता दें कि अवैध शराब की तस्करी करने वालों पर शिकंजा कसने के लिए अंबाला पुलिस और एक्ससाइज विभाग इन दिनों पूरी तरह से अलर्ट है। विभाग की टीमों द्वारा जगह जगह छापेमारी कर अवैध शराब की तस्करी करने वालों पर नकेल कसी जा रही है। इसी कड़ी के तहत अंबाला के साहा में पुलिस और एक्ससाइज विभाग ने संयुक्त रूप से बड़ी कार्रवाई करते हुए एक अवैध शराब बनाने वाली फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। बता दें कि देर रात पुलिस और एक्ससाइज विभाग ने मिलकर साहा के एक घर में छापा मारा, जहां पर अवैध शराब बनाने का कारोबार चल रहा था। हालांकि आरोपी मौके से फरार हो गए, लेकिन पुलिस और एक्ससाइज विभाग ने भारी मात्रा में अवैध शराब और खाली बोतलों समेत शराब की बोतल पर लगने वाले लेबल को बरामद किया है। इसके बारे में जानकारी देते हुए एक्ससाइज विभाग के अधिकारी ने बताया कि साहा के एक घर में उन्होंने पुलिस के साथ मिलकर रेड की, जहां पर अवैध तरीके से देसी शराब बनाने का कारोबार चल रहा था। उन्होंने बताया कि जिस समय रेड की गई, जो लोग मौके पर मौजूद थे वो फरार हो गए, लेकिन घर की दो मंजिलों पर यह अवैध शराब बनाने का कार्य चल रहा था। अधिकारी के मुताबिक ये फैक्ट्री अभी नई शुरू की गई है, जो समय रहते पकड़ी गई। उन्होंने बताया कि अब इस मामले में पुलिस जांच कर पता लगाएगी कि इस अवैध शराब की फैक्ट्री को चलाने के पीछे कौन कौन शामिल है। वहीं इस मामले में मौके पर रेड करने आए साहा SHO Balkar Singh ने बताया कि उन्हें कुरुक्षेत्र पुलिस के माध्यम से सूचना मिली थी कि साहा में अवैध शराब तस्करी का काम चल रहा है, जिसके बाद उन्होंने एक्साइज विभाग से संपर्क कर यहां पर रेड की गई है।
मैं तो साहा में जब कार्रवाई करी है हमने, इसके लिए मैं पुलिस का और अपनी एक्साइज टीम का बहुत ही कमेंडेबल वर्क इन्होंने किया है। इसके लिए इनका सबका ही हम इसका आभार प्रकट करेंगे और इन्होंने हमें बताया टाइम पे और हमने तभी हम फुर्ती से आ करके इस पे काम कर पाए और रेड कर पाए। और ये आप देख रहे हैं कि किस तरीके से इन्होंने घर में एक रेड हट जो यहाँ पे बड़ा मशहूर साहा में है, बैंकेट हॉल, और उसके सामने की गली में अंदर जा कर के घर में ये बना रखी थी फैक्ट्री और चुपचाप ये काम चल रहा था यहाँ पे और पूरा ही इन्होंने काम कर रखा है। देसी शराब बनाने के लिए इनके पास यहाँ पे अपना बॉटल्स हैं, प्लास्टिक बॉटल्स हैं, अपनी ढक्कन है, अपने लेबल्स हैं, उसके बाद इनके पास दूसरे होलोग्राम तो लगे हुए देखे हमने, और बड़ी बड़ी टंकियों में इन्होंने शराब भर रखी है, या वो क्या केमिकल है अभी पता नहीं, वो तो टेस्ट पे पता चलेगा। और ये इस तरह से भर करके सप्लाई कर रहे थे, ऊपर की मंजिल में भी है, नीचे भी है। और ये जब रेड करी गई उस वक्त जो यहाँ पे लोग थे वो तो भाग गए, क्योंकि अंधेरे में 11:30-12 बजे रेड करी है, 11:30 बजे 11 बजे के आसपास। तो उस वक्त ये जैसे ही रेड हुई तो इनको पता चल गया और ये दोबारा कूद कूद के भाग गए। सिर्फ घर के बच्चे परिवार के हैं ऊपर। तो ये जो कार्रवाई करी है ये बड़ी एक कार्रवाई है, इसमें ये समय रहते कार्रवाई कर ली गई। हमें लग रहा है कि ये काम अभी नया ही शुरू हुआ है, तो होते ही पकड़ा गया, क्योंकि अगर ये ज़्यादा पुराना होता तो आसपास खबर फैल जाती। ये खबर हमें बाहर से मिली कि यहाँ कहीं ये कोई गाड़ी ले गए थे जिसको पकड़ा गया और उन्होंने बताया कि वहाँ पे हमने फैक्ट्री लगाई है। तो अब ये इन्वेस्टिगेशन का विषय है, पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन करेगी क्या कहाँ से लाए ये, क्या करते हैं, इन्होंने क्या क्या किया है। पर प्राइमा फेसी अभी लग रहा है कि ये नया ही मामला था जो कि इमीडिएटली एक्साइज और पुलिस ने मिल करके पकड़ लिया है, तो कोई बड़ा हादसा होने से पहले ही बच गया है। और इसी मुस्तैदी से जिस तरह से ये शाहा पुलिस ने कमेंडेबल काम किया और हमारे टीम ने जो कि आज उस पर इन्फोर्समेंट की टीम थी उन्होंने पकड़ा है, किया है, तो ऐसे ही आगे भी हम लगे रहेंगे, काम करेंगे और जनता के हकों के लिए, फ़ायदे के लिए हम काम करते रहेंगे। मेरी ये इसके साथ साथ एक जनता से गुजारिश भी है कि ये जो आप देख ही रहे हैं कि हम लगातार अवैध शराब बनाने वाले का उन पर काम कर रहे हैं और जो अवैध बिक्री करते हैं, बेचते हैं या बनाते हैं फैक्ट्रियों पे कार्रवाई लगातार हम कर रहे हैं। तो ये जनता को भी सोचना होगा कि वो कहीं से बाहर से इधर उधर से जो कोई बेचता है शराब वो वहाँ से ना लें और सिर्फ हमारे सरकार के मंजूर शुदा आहतों से ही, आहते क्या दुकानों से ही लें अपनी शराब, ताकि ये गारंटी रहे कि वो नकली शराब नहीं है। क्योंकि ये नहीं पता है जो बनाते हैं ये किस तरह की शराब है, क्या केमिकल यूज़ कर रहे हैं, इसको पीने के बाद क्या हादसा हो सकता है, ठीक है ना। तो मेरी जनता से भी अपील है।
जैसे हम पहले बता चुके हैं कि हमें इन्फॉर्मेशन मिली थी कुरुक्षेत्र पुलिस के माध्यम से कि यहाँ पे एक नकली शराब बनाने की फैक्ट्री चल रही है अम्बाला में, रेड हट के बिल्कुल अपोजिट, जहाँ पे सफेदे के पेड़ खड़े हुए हैं उनके बीच में एक अलग ही कोठी है। और ये हमें इन्फॉर्मेशन मिलते ही मैंने एक्साइज डिपार्टमेंट से कंटेक्ट किया, उनको इन्फॉर्मेशन दी। एक्साइज डिपार्टमेंट DTC साहब, इंस्पेक्टर साहब ये मौके पे आए हैं और सारे हमने यहाँ पे रेड किया है और एक्साइज इंस्पेक्टर साहब, DT साहब सारे चेकिंग करे हैं। चेकिंग के बाद जैसे रिपोर्ट होगी उसके बाद आगे कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।